हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कमर दर्द के लिए कुछ घरेलू उपचार के बारे में। तो चलिए जान लेते हैं। रोज़ सुबह सरसों या नारियल के तेल में लहसुन की तीन चार कलियां डालकर जब तक लहसुन की कलियां काली ना हो जाएं, गरम कर लें। ठंडा होने पर इस तेल से कमर की मालिश करें। नमक मिले गर्म पानी में एक तौलिया डालकर निचोड़ लें। इसके बाद पेट के बल लेट जाएं। दर्द के स्थान पर तौलिए से भाप लें। कढ़ाई में दो से तीन चम्मच नमक डालकर इसे अच्छे से सेक लें। इस नमक को थोड़े मोटे सूती कपड़े में बांधकर पोटली बना लें। कमर पर इस पोटली से सिकाई करने से भी दर्द में आराम मिलता है। अजवाइन को तवे पर थोड़ी धीमी आंच पर सेक लें। ठंडा होने पर धीरे धीरे चबाते हुए निगल जाएं। अधिक देर तक एक ही पोजीशन में बैठकर काम न करें। हर 40 मिनट में अपने कुर्सी से उठकर थोड़ी देर टहल लें। नर्म गद्देदार सीटों से परहेज करना चाहिए। कमर दर्द के रोगियों को थोड़ा सख्ते बिस्तर बिछाकर सोना चाहिए। कमर दर्द के लिए व्यायाम भी करना चाहिए। सैर करना, तैरना या साइकिल चलाना सुरक्षित व्यायाम है। तैराकी जहां वजन तो कम करती है, वहीं यह कमर के लिए भी लाभकारी है। साइकिल चलाते समय कमर सीधी रखनी चाहिए। व्यायाम करने से मांसपेशियों को ताकत मिलेगी और वजन भी नहीं बढ़ेगा। कमर दर्द में भारी वजन उठाते समय या ज़मीन से किसी भी चीज़ को उठाते समय कमर के बल ना झुकें, बल्कि पहले घुटने मोड़कर नीचे झुकें और जब हाथ नीचे वस्तु तक पहुंच जाए तो उसे उठाकर घुटने को सीधा करते हुए खड़े हो जाएं। ऑफिस में काम करते समय कभी भी पीठ के सहारे न बैठें। अपनी पीठ को कुर्सी पर इस तरह टिकाएं कि यह हमेशा सीधी रहे। गर्दन को सीधा रखने के लिए कुर्सी में पीछे की ओर मोटा तौलिया मोड़कर लगाया जा सकता है। दोस्तों, I hope कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए थोड़ी बहुत यूज़फुल ज़रूर होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं इसी तरह के नए नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।